Hi guys, welcome back to my channel. आज फिर मैं आपके लिए एक बहुत ही अच्छा wall hanging cloth organizer लेकर आई हूँ, जो घर पर आप फटाफट बना सकते हैं। इवन आपको स्टिचिंग नहीं आती तो भी बना सकते हैं, और अगर आपको नहीं स्टिचिंग आती है, बिल्कुल भी नहीं बनाना चाहते हैं, तो आपको जैसा मैंने पहले भी सजेस्ट किया था कि आप छोटे मोटे टेलर को देकर ये काम करवा लीजिए और प्लास्टिक अवॉइड करिए, क्योंकि प्लास्टिक से हमारा पर्यावरण तो ख़राब हो ही रहा है, उसके साथ साथ हमारी हेल्थ भी ख़राब हो रही है। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। मैंने सबसे पहले ए फोर साइज़ का एक पेपर लिया है, पेपर में एक बॉर्डर बना लिया है और इस तरह से एक डिज़ाइन बना लिया है। इस तरह से आप बनाएंगे तो आपका शेप एकदम बराबर आएगा। आप चाहें तो नीचे से भी राउंड शेप दे दें, अगर नहीं चाहते तो स्क्वायर भी बना सकते हैं। नीचे से स्ट्रेट कट कर लीजिए। उसके बाद आपको जिस क्लोथ में बनाना है, मेन फैब्रिक है वो ले लीजिए। मैंने दो तरह का फैब्रिक लिया है, एक लाइट कलर का और एक थोड़ा डार्क कलर का। तो उसे बस ये पेपर रखकर हम उसे कट कर लेंगे सेम डिज़ाइन का, और पेपर रखकर वापस से इसे फिनिशिंग दे देंगे, क्योंकि कपड़ा थोड़ा हिलता डुलता है, पेपर तो वैसे नॉर्मली एकदम कड़क रहता है, तो हम उसमें कटिंग ज़्यादा अच्छी कर लेते हैं, पर कपड़े में। उसके बाद मैंने एक बकरम लिया। बकरम मैं आपको दिखा रही हूँ कि एक तरफ एकदम शाइनिंग रहती है और एक तरफ प्लेन रहता है। पहले हम इसे फटाफट कट कर लेंगे और उसके बाद मैं बताती हूँ इसकी खास बात। तो सेम पेपर हम लेंगे और ड्रॉ कर लेंगे और फटाफट से इसे कट कर लेंगे। तो बस इसे कट कर लेते हैं फटाफट से। तो ये हमने कट कर लिया है। अब मैं आपको एकदम पास से दिखाती हूँ और किस तरह से इसे स्टिक करना है कपड़े में वो भी बताती हूँ। तो इस तरह से आप पहले चेक कर लेंगे। थोड़ा बड़ा रहेगा तो चलेगा, हम बाद में इसे फिनिशिंग दे सकते हैं, पर छोटा नहीं होना चाहिए। देखिए आपको पास से दिखा रही हूँ, एक साइड एकदम प्लेन है, शाइनिंग नहीं है, और एक तरफ शाइनिंग है। तो शाइनिंग वाला जो पार्ट है उसे हम कपड़े के ऊपर रखेंगे और प्लेन वाला साइड हम ऊपर की साइड रखेंगे। उसके बाद हम उसमें आयरन करेंगे। आयरन करेंगे तो एकदम अच्छे से वो चिपक जाएगा कपड़े के साथ में। उसके बाद हम नॉर्मल जैसे पेपर में फिनिशिंग दी थी, बीच से एक लाइन बना के फोल्ड करके, उस तरह से फोल्ड करके हम वापस से फिनिशिंग दे देंगे। उसके बाद मैंने इसमें एक हाफ करके उसे एक लाइन खींच ली। और किस लिए खींची है, क्योंकि इस साइज़ का भी हमें इसमें एक कपड़ा लगेगा जिससे हमें पॉकेट जैसा तैयार होगा। तो इसके लिए मैंने एक अलग फैब्रिक लिया है। आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग फैब्रिक ले सकते हैं। मैंने वो लाइट कलर लिया था और ये थोड़ा डार्क कलर लिया है। तो इसमें भी मैं सेम करूँगी।
इसमें मैं बकरम कट कर लूँगी। पहले तो मैं, ये बहुत सॉफ्ट कपड़ा है तो ये इसमें फिनिशिंग थोड़ी मुश्किल हो रही थी देने के लिए, कट करने के लिए एकदम, क्योंकि कड़क कपड़ा नहीं था। उसके बाद देखिए इसमें भी सेम मैं बकरम लगा दूँगी। शाइनिंग वाला ध्यान रखिए, अंदर रखना है और प्लेन वाला ऊपर रखना है। अगर आप शाइनिंग वाला ऊपर रख देंगे तो वो आपके आयरन में चिपक जाएगा, तो ध्यान रखिए इसे। उसके बाद वापस से हम इस कपड़े की फिनिशिंग कर देंगे, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया बकरम चिपकने के बाद थोड़ा कड़क हो जाता है, एकदम पेपर जैसा लगने लग जाता है और उसके बाद फिनिशिंग देना बहुत ही आसान हो जाता है। कपड़े को फोल्ड करना भी एकदम आसान हो जाता है। अच्छे से आयरन करेंगे तो एकदम अच्छे से चिपक जाएगा वो, और उसके बाद फिनिशिंग दे दीजिए। तो अभी हम दो शेप हमने तैयार कर लिया है, ये देखिए कुछ इस तरह से। और इस तरह से कट करने के बाद मैंने वापस से एक लाइनिंग का क्लोथ लिया है। आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं, पर मैंने लाइनिंग मैंने इसलिए लगाया है क्योंकि वो थोड़ा थोड़ा ड्यूरेबल होगा, मतलब आपका लंबे समय तक चलेगा। वॉशिंग मशीन में वॉश करिए बिना किसी टेंशन के। इसे प्लास्टिक को हमें साफ़ करना पड़ता है और प्लास्टिक कुछ दिनों बाद जो वाइट रहती है वो थोड़े दिन बाद डल हो जाता है और वो देखने में बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। और तो इस तरह से Fabric organizer बनाइए और वॉशिंग मशीन में वॉश करिए और पर्यावरण को भी हमारे सुरक्षित रखिए। तो ये देखिए मैंने लाइनिंग लाइनिंग तो नॉर्मल अटैच करना है, चारों तरफ एक सिलाई मारनी है, लाइनिंग अटैच हो जाएगी। लाइनिंग हमेशा की तरह मैं थोड़ी बड़ी लेती हूँ, बड़ी लिया है और उसके बाद मैं कॉर्नर्स में फिनिशिंग दे दी है। तो दोनों कपड़ों में हम लाइनिंग अटैच कर देंगे कुछ इस तरह से, एकदम सीधी सीधी चारों तरफ सिलाई मारनी है तो बस लाइनिंग अटैच हो जाएगी इसमें। मैं स्टेप बाय स्टेप बता रही हूँ ताकि बिगनर्स भी अगर मेरा चैनल देखते हैं या बनाना चाहते हैं कुछ इस तरह का ऑर्गेनाइज़र तो वो एकदम आसानी से बना सकते हैं। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता है या कुछ डिफ़िकल्टीज लगती है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं ज़रूर आप मैं पूरी कोशिश करूँगी आपके सवालों का जवाब देने की। तो ये देखिए अब हमने दोनों का फिनिशिंग भी कर दिया है, लाइनिंग भी लगा दी, लाइनिंग का जो एक्स्ट्रा पार्ट था वो भी निकाल दिया है। अब मैं इस तरह से इसमें डिज़ाइन बना रही हूँ। आप कोई भी डिज़ाइन बना सकते हैं, आप चाहें तो सीधी सीधी लाइनिंग भी खींच सकते हैं और बना सकते हैं। आप चाहें तो नहीं भी बनाएंगे तो भी चलेगा, लेकिन बनाने से फ़ायदा ये रहता है कि बाद में वॉशिंग मशीन में जब हम इसे वॉश करते हैं तो उसका शेप ख़राब नहीं होता है। आपको मैंने लाइट कलर में डार्क कलर के थ्रेड से डिज़ाइन दी है और डार्क कलर में लाइट कलर के, तो आप भी कुछ ऐसा करिए, देखने में काफ़ी अच्छा लगता है अगर हम इसे डार्क में लाइट और लाइट में डार्क का शेप देते हैं तो। तो इसी तरह से मैं दूसरे जो दूसरा जो पॉकेट वाला कपड़ा है उसमें भी इसी तरह से बना लूँगी।
इससे क्या होता है कि वो एकदम अच्छे से लाइनिंग, आपका बकरम, कपड़ा कुछ भी इधर उधर हिलता नहीं है बाद में भी। आप कितना भी रफ यूज़ करिए वो उसका शेप ख़राब नहीं होता है। एक और बता, बात बता देना चाहूँगी, जिस तरह से मैंने बकरम लगाया, आप चाहें तो स्पंज जो पतला वाला होता है वो भी लगा सकते हैं। और इसे डेकोरेट करने के लिए आप डिफरेंट डिफरेंट स्टिकर भी लगा सकते हैं। मैंने तो बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट बनाया है, इसलिए नॉर्मल मैंने टी शर्ट का ये कपड़ा लिया है और वो एक और कपड़ा था वो शर्ट का कपड़ा है। और उसके बाद मैंने वाइट कलर की लाइनिंग लगाई। लाइनिंग नॉर्मली कपड़ा लिया है, उसे सीधा कट कर लिया और फोल्ड करके लगा दिया। किस तरह से लाइनिंग लगानी है वो भी आज मैं आपको डिटेल में बताने वाली हूँ। लाइनिंग की आज जो मैंने चौड़ाई ली है वो पाँच सेंटीमीटर ली है, फाइव सेंटीमीटर की चौड़ाई ली है। लाइनिंग जो रहती है नॉर्मल, अगर आप सीधे कपड़े में लगाते हैं तो नॉर्मल स्केल रखिए और कट कर लीजिए एकदम सीधा और लगा लीजिए। लेकिन अगर आप गोल लाइनिंग लगाते हैं या तो थोड़ी बैंड लगाते हैं या कुछ और डिज़ाइन लगाते हैं तो इस तरह से हम तिरछा कट करेंगे। आप देख सकते हैं मैं किस तरह से तिरछी लाइन खींच रही हूँ। सीधी लाइनिंग नहीं कट करेंगे। अगर आप सीधी लाइनिंग कट करके लगाते हैं तो उसमें से थोड़ी सिलवटें आ जाती हैं, मतलब वो देखने में अच्छा नहीं लगता, फिनिशिंग नहीं आ पाती है। तो आप जिस तरह से देख रहे हैं, मैंने फाइव सेंटीमीटर इसकी चौड़ाई ली है और लंबाई मैं अंदाज से ले रही हूँ। अगर आप चाहें तो नाप कर भी ले सकते हैं, आगे मैं बताती हूँ किस तरह से उसे नापना है। तो ये देखिए फाइव सेंटीमीटर में यहाँ पर लाइनिंग जितनी सीधी और जितनी परफेक्ट आप कट करेंगे, आपका जो जो भी आप बना रहे हैं, जैसे आज हम ऑर्गेनाइज़र बना रहे हैं तो ऑर्गेनाइज़र उतना ही अच्छा बनेगा। तो दो दो पट्टी बोल सकते हैं आप, मैंने कट कर ली है इस तरह से। और ये देखिए ये भी फैब्रिक हमारा तैयार हो गया। अब मैं बता रही हूँ आपको किस तरह से आप इस तरह से चारों तरफ आप इस तरह से नाप लीजिए और फिर उसके बाद तिरछी जो मैंने दिखाई है पट्टी कट कर लीजिए। इसके चारों तरफ उतनी लेंथ आपको पाइपिंग की लगेगी। पाइपिंग देखिए किस तरह से तिरछा कॉर्नर आता है इसका, अगर हम तिरछा कपड़ा कट करते हैं, लेकिन हमें दोनों कॉर्नर मिला के नहीं स्टिच करना है, अपोजिट डायरेक्शन में हमें कट करना है, मतलब कॉर्नर्स नहीं, एक का कॉर्नर लेना है और एक का फ्लैट वाला एरिया लेना है, मतलब पार्ट लेना है। और इसे दोनों को हम अटैच कर देंगे ताकि हमें लंबी पाइपिंग मिल जाए और हम फटाफट बाद में अपने ऑर्गेनाइज़र में अटैच कर दें। तो ये देखिए पाइपिंग भी हम अटैच कर रहे हैं पहले, ताकि वो थोड़ी लंबी बन जाए। अगर आप लंबा एकदम कपड़ा लेते हैं तो आपको इसकी भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
और ये देखिए कुछ इस तरह से आपकी पाइपिंग दिखेगी, पर यकीन मानिए आगे चल के जो अटैच किया है वो भी नहीं दिखने वाला है। अब हम दोनों कपड़ों को एक के ऊपर एक रख लिया है पॉकेट, जिस तरह से हम फाइनल अटैच करने वाले हैं इसमें। और चारों तरफ मैंने पिंस लगा ली हैं, आप चाहें तो कच्चा काम भी कर सकते हैं। और उसके बाद हम इसे अटैच कर देंगे। बड़े वाले पार्ट को हम छोटे पार्ट से अटैच कर रहे हैं और कुछ भी नहीं कर रहे हैं, बिल्कुल सीधी सीधी सिलाई यहाँ पर हम कर रहे हैं यहाँ पर। तो थ्री साइड से थ्री साइड हमने स्टिच कर लिया। पाइपिंग याद रखिए इसमें छोटे वाले कपड़े में पहले ही लगा लीजिए, उसके बाद ही अटैच करिए, उसका क्लिप थोड़ा मिस हो गया। उसके बाद देखिए पाइपिंग मैं किस तरह से रखी हूँ उस तरह से आप भी रखिए और एकदम सीधी सीधी सिलाई मार लीजिए। ये देखिए अभी पाइपिंग हम लगा रहे हैं, किस तरह से लगा रहे हैं आपको एकदम पास से दिखा रही हूँ मैं। इस तरह से कपड़े को घुमा घुमा के सीधी पट्टी हमने जो कट करी है, मतलब थोड़ी तिरछी कट की है, लेकिन नॉर्मल हम स्टिचिंग कर रहे हैं, सिर्फ अटैच कर रहे हैं अभी हम। लास्ट में कॉर्नर कैसे स्टिच करना है मैं वो भी दिखा रही हूँ। देखिए यहाँ पे हमारा अटैच है, अटैच की लाइनिंग, लेकिन पूरा बनने के बाद वो आपको पता भी नहीं चलेगा। याद रखिए जो अटैच किया है जहाँ पे वो ऊपर साइड रहना चाहिए, अंदर साइड नहीं करिएगा, वरना आप पलट के जब पीछे सिलाई मारेंगे तो वो बहुत गंदा दिखेगा। तो ये देखिए लास्ट में मैं आपको दिखा रही हूँ किस तरह से सीधी सिलाई मारी है और ये एक्स्ट्रा पार्ट मैंने कट कर दिया है। पाइपिंग जैसे कि हमने फाइव सेंटीमीटर ली, अच्छी चौड़ी ली है, तो हम दो फोल्ड करेंगे। देखिए कुछ इस तरह से, एक फोल्ड किया, दो फोल्ड किया, उसके बाद हम सीधी इस पे सिलाई मारते जाएंगे। ये देखिए पास से भी दिखा रही हूँ मैं आपको, वन फोल्ड और ये टू फोल्ड सिक्स। तो इस तरह से आप दो फोल्ड करेंगे, उसके बाद सीधी स्टिचिंग करते जाइए घुमा घुमा कर, जैसे हमने पहले की थी। बस ध्यान रखिए जहाँ से हमारा पाइपिंग हमने अटैच की थी, मतलब जोड़ था, उसको हमें पहले ऊपर रखना था, अब वो अंदर की तरफ दब जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। तो ये देखिए कितनी अच्छे से पाइपिंग हमारी सिल गई है और एकदम फिनिशिंग आएगी इस तरह से अगर आप पाइपिंग को अटैच करते हैं। बस ध्यान रखिए पाइपिंग जब कट करते हैं बिल्कुल फाइव सेंटीमीटर ही कट करनी चाहिए, पूरी पट्टी आपकी फाइव सेंटीमीटर की होनी चाहिए। अगर कहीं चार, कहीं पाँच, कहीं छः सेंटीमीटर की रहेगी तो फिनिशिंग नहीं आएगी। तो बस अब हम इस तरह से उसका हुक बना लेंगे एक। ये तो बहुत ही आसान है, मैं कई वीडियो में आपको दिखा चुकी हूँ। छोटा सा टुकड़ा लीजिए, एक तरह से स्टिचिंग कर दीजिए दो तरफ से, और फिर उसके बाद पेंसिल या पेन से सीधी कर लीजिए, और फिर वापस से लेफ्ट राइट में एक एक सीधी सीधी स्टिचिंग कर लीजिए कुछ इस तरह से बस। और इस तरह से भी एक स्टिचिंग कर लीजिए।
अब हम इसे अटैच कर देंगे ऑर्गेनाइज़र में, बिल्कुल सेंटर में। यहाँ पे सेंटर में मैंने एक और स्टिचिंग की जहाँ पे पॉकेट है, ताकि दो पार्ट हो जाएं पॉकेट के, क्योंकि एक पार्ट में अगर आप बहुत ज़्यादा सामान रखेंगे तो वो थोड़ा सा लूज़ लूज़ भी दिखेगा। तो ये देखिए दो पार्ट में मैंने स्टिच कर दिया और एक छोटा सा स्टिकर मेरे पास रखा था, वो भी वेस्ट ही था मेरे पास, उसे मैंने ग्लूगन से स्टिक कर दिया। तो देखिए इसका फाइनल लुक। आशा करती हूँ आज का वीडियो आपके लिए यूज़फुल होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। Thank you, keep watching.